आज मैं बना रही हूँ बिल्कुल अलग और बिल्कुल नए तरीके का ये नाश्ता जो आपको बहुत पसंद आएगा। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और हेल्दी भी है। वैसे तो मैं ये पराठा बना रही हूँ, लेकिन इसमें पिज़्ज़ा और सैंडविच दोनों का ही टेस्ट आपको मिल जाता है। तो चलिए बनाते हैं ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ गेहूँ का आटा दो कप और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। तो यहाँ पर आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करके और नॉर्मल पानी से हम इसे गूँथ लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। जैसे रोटी या पराठा बनाने के लिए हम आटा तैयार करते हैं, उसी तरह से हमें आटा तैयार कर लेना है। तो ये देखिए आटा मैंने गूँथ लिया है। अब इसे हम ढक देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तब तक हम यहाँ पर मिश्रण तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है ढेर सारी सब्जियाँ बारीक बारीक सा काट करके, गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, प्याज, और इसे हमें बिल्कुल बारीक बारीक सा ही काटना है। और भी आप कोई सा भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा टमाटर लिया है और टमाटर के बीज और जूस मैंने निकाल दिए हैं। टमाटर बहुत ज़्यादा जूसी नहीं लेना है। और ये हरी मिर्च है तो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। और ये है ब्लैक पेपर, यानी ये काली मिर्च को क्रश करके मैंने डाला है। और नमक डाल देंगे थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग। और ये मैंने लाल मिर्च डाला है आधा छोटा चम्मच के करीब, या फिर आप अपनी इच्छा अनुसार डाल सकते हैं। बारीक कटी हुई हरी धनिया, और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा टोमेटो केचप। तो एक चम्मच हम यहाँ पे टोमेटो केचप डाल देंगे। और फिर हम डालेंगे ये मेयोनीज़। तो दो चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मेयोनीज। बहुत ज़्यादा मेयोनीज़ नहीं डालना है, बस दो चम्मच ही डालेंगे क्योंकि इसे हमें स्टफिंग करना है। फिर इसमें हम पिज़्ज़ा का फ्लेवर लाने के लिए पिज़्ज़ा सीजनिंग हम डालेंगे थोड़ा सा। तो अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इससे थोड़ा सा पिज़्ज़ा वाला फ्लेवर आ जाता है तो इसे आप डाल सकते हैं। पिज़्ज़ा सॉस भी डाल सकते हैं आप इसमें। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए इससे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया और मिश्रण हमारा ये बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे स्टफ़ करते हैं। तो ये देखिए दस मिनट आटा हो गया है रखे हुए और ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो बिल्कुल इसी तरह का हमें आटा चाहिए। तो यहाँ पर हम लोइया बना लेंगे। तो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, बहुत छोटी भी नहीं बनानी है। जिस तरह से नॉर्मल पराठे का हम लेते हैं आटा, उस तरह से हम ले लेंगे। जितनी बड़ी आलू का पराठा बनाते हैं उसी तरह से हम ये लोइया ले लेंगे। और इसमें हम लगाएंगे थोड़ा सा सूखा आटा और इसे हम बेल देंगे। तो बिल्कुल बड़ी रोटी के जैसे हम इसे बेल देंगे।
और मीडियम साइज़ की रोटी है, बहुत मोटी भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। तो इस तरह से हम इस पर रखेंगे ये अपना मिश्रण, बिल्कुल बीचों बीच रखेंगे और इस तरह से हल्के से चम्मच से फैला देंगे और इस तरह से हम इसे फोल्ड करेंगे। दोनों साइड से पहले हमें फोल्ड करना है, फिर इधर से भी हमें दोनों साइड से इस तरह से फोल्ड कर देना है। तो और इस पे हम लगाएंगे सूखा आटा और दोनों साइड से हम सूखा आटा लगा करके हाथों से ही इसे थपथपाते हुए थोड़ा सा फैला देंगे। इसे हमें बेलना नहीं है, हाथों से ही बहुत ही अच्छे से ये फैल जाता है। ये देखिए, तो सैंडविच के जैसे ये बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसे डालेंगे तवे पे। तो तवा गरम है और इस पे हम डालेंगे और इसे हम सेक लेंगे। तो दोनों साइड से ही इसे हमें सेकना है। तो नीचे से थोड़ा सा हो जाए तो हम इसे पलट देंगे और पलट करके हम दूसरी साइड से भी इस तरह से घुमाते हुए सेक लेंगे। जब ये दूसरे साइड से भी अच्छे से सिक जाए तब हम इस पर बटर या घी लगा करके दोनों साइड से सेक लेंगे। तो पराठे को मीडियम फ्लेम पर ही सेकें ताकि ये अच्छे से अंदर तक पक जाए। तो मैंने यहाँ पे बटर लगाया है, तेल या घी भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसे दोनों साइड से अच्छे से सेक लिया है और ये बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हो गया है। इसी तरह से हमें बाकी का भी बना लेना है। इसे हम निकालेंगे एक टिश्यू पे और ये देखिए रेडी है हमारा ये बिल्कुल ही नए तरीके का पराठा। इसे काट लेते हैं और ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में और बहुत ही ज़्यादा ये खाने में ये टेस्टी है। किसी भी चटनी के साथ आप इसे सर्व करें या फिर बिना चटनी के भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और अभी तक चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।